प्रधान मंत्री नरेंद्र मूधी हर रैली में अपने विकास के आकड़े जुनता के सामने पेश करते हैं लोगों के सामने आकड़ों के जरीये वादों की जड़िया लगाते हैं लेकिन आज उन आकड़ों पर सवाल उठाते हुए उन्हीं के पार्टी के नेता ने पीम मोदी सरकार को छूटा बताया है और दिकास करने जैसे कई वादों को पूरा करने में ये सरकार बिफल गई है शौरी ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि हमें नेताओं की सूरत पर नहीं चाहिए बल्कि ये देखना चाहिए कि वो जनता के हित्ने काम करेगा या नहीं उन्होंने कहा कि हमने नरेंदर मोधी के मामले में चूप कर दी वो जंता के भले के लिए नहीं बलकि स्वार्थ की राजनीती करते हैं शौरी ने शीत कालिन सत्र देर से शुरू करने की भी निंदा की आपको बता दें कि ये पहला मौका नहीं है जब बीजेपी नेता ने अपनी पार्थी के काम काज़ पर सवाल उठाए हो इससे पहले भी वो आर्थिक नीती को लेकर मोधी सरकार को भिर चुपे हैं